2014 और 19 के लोकसभा चुनावों से ही भारतीय जनता पार्टी की एक अहम मुद्दा, जो चुनावी मुद्दा रही है, वो एक संकट के घेरे में आ गई है, जिसे 2024 के भी चुनावों के समय में भारतीय जनता पार्टी ने अपने घोषणा पत्र में शामिल किया था। लेकिन अब चूंकि भारतीय जनता पार्टी पूर्ण बहुमत के साथ अकेले सरकार नहीं बना पाई है और सहयोगी दलों पर निर्भर है, इसलिए यह मुद्दा अटक सकता है। हम बात कर रहे हैं यूसीसी की, Uniform Civil Code यानी कि समान नागरिक संहिता की। इस पर हम क्यों कह रहे हैं कि यह अटक सकता है और भारतीय जनता पार्टी शायद इसको पास करने में सफल नहीं हो पाएगी, क्योंकि अभी जनता दल यूनाइटेड की तरफ से एक बयान आया है जिसके बाद भारतीय जनता पार्टी की धड़कनें बढ़ गई हैं। अब जनता दल यूनाइटेड ने क्या बयान दिया है और भारतीय जनता पार्टी का यूसीसी पर क्या स्टैंड है, हम आपको विस्तार से बताएंगे। लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम वेद प्रकाश है, आप Janta Junction देख रहे हैं और कैमरे के पीछे हैं विशाल। आइए हम बताते हैं। सबसे पहले तो आप ये समझ लीजिए कि समान नागरिक संहिता जो है भारतीय जनता पार्टी के शुरू के मुद्दों में से एक है। 2014 में जब भारतीय जनता पार्टी अपना सरकार बनाई थी, उस समय भी उसने अपने मुद्दे में यूसीसी को जोड़ा था, यानी कि समान नागरिक संहिता लागू करने की बात की थी। उसके बाद 2019 के लोकसभा चुनाव में भी भारतीय जनता पार्टी के लिए ये एक अहम मुद्दा रही थी। 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले इस बात का कई बार कयास लगा कि शायद लोकसभा चुनाव से पहले पहले भारतीय जनता पार्टी जो है यूसीसी लागू कर सकती है, Uniform Civil Code लागू कर सकती है, लेकिन शायद भारतीय जनता पार्टी ये रिस्क नहीं लेना चाहती थी और इसलिए भारतीय जनता पार्टी ने चुनावों तक रुकने का इंतजार किया। भारतीय जनता पार्टी ने सरकार बनाने के साथ ही एक बार ये दावा कर दिया है कि यूसीसी जो है उनके एजेंडों में शामिल है और यूसीसी को लागू किया जाएगा। आपको बता दें कि स्वतंत्र प्रभार केंद्रीय राज्य मंत्री जो हैं अर्जुन मेघवाल ने अपना पदभार ग्रहण करते ही इस पर बयान दे दिया और इस पर बयान उनका आया, उसके बाद तुरंत जनता दल यूनाइटेड ने अपना बयान दे दिया और बातें स्पष्ट कर दी। और जनता दल जनता दल यूनाइटेड ने जो बयान दिया है उससे कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी की धड़कनें जो है वो बढ़ जाएंगी। जनता दल यूनाइटेड ने कहा है कि 2017 के आसपास मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने जनता यूसीसी को लेकर के एक पत्र लिखा था और उस पत्र में जो उन्होंने बातें कही थी हम आज भी उसी पर अड़े हुए हैं। नीतीश कुमार ने पत्र लिखकर के यह कहा था कि यूसीसी को थोपा नहीं जाना चाहिए, यूसीसी को आम सहमति के हिसाब से लागू किया जाना चाहिए। और जनता दल यूनाइटेड ने फिर एक बार यही बात दोहराई है और ये कही है कि यूसीसी को जो है आम सहमति के हिसाब से ही लागू किया जाना चाहिए और इस कारण से भारतीय जनता पार्टी के लिए एक मुसीबत का बात बन गया है। अब समझ लीजिए कि टीडीपी ने भी इस बात पर यही बात दोहराई है। उसने कहा है कि जनता दल यूनाइटेड जैसा बात जो बात कर रही है वो बिल्कुल सही है और Uniform Civil Code लागू करने से पहले एक आम सहमति बननी चाहिए। हमने ने ये कई बार देख लिया है कि भारत सरकार को कानून बनाने के बाद वापस लेना पड़ गया है। कृषि कानून की तरह को भी आप देख सकते हैं, ठीक उसी तरीके से यूसीसी ऐसा ना हो जाए, इसलिए शायद ये दोनों पार्टियां जो हैं आम सहमति बनाने की बात कर रही है। बाकी आपको क्या लगता है कि यूसीसी लागू किया जाना चाहिए या नहीं? यूसीसी को लेकर के भारतीय जनता पार्टी का जो स्टैंड है उसके बारे में आप क्या सोचते हैं? जनता दल यूनाइटेड और टीडीपी का जो स्टैंड है उसके बारे में आप क्या सोचते हैं? और क्या लगता है कि भारतीय जनता पार्टी को यूसीसी लागू करने में नीतीश कुमार और जनता दल यूनाइटेड एक अहम भूमिका होंगे और अहम रोड़ा साबित होंगे? अपनी राय कमेंट के माध्यम से हम तक जरूर भेजिएगा और देखते रहिएगा जनता जंक्शन। बहुत बहुत धन्यवाद।